Chant the holy name. Say the Maha Mantra. Chant them loud and clear. Then you will be happy.
हरे कृष्णा, मैं अंजना गोपी आपका simply and blissful vlogs में स्वागत करती हूँ। तो लास्ट व्लॉग जो था वो आप सभी ने देख लिया होगा, उसका पार्ट 1, और ये है पार्ट 2। और आप सभी कैसे हैं आप सब मुझे बताइएगा। और यहाँ पर आपको मैंने दिखाया था कि यहाँ पे 6:40 का टाइम हो चुका है। अभी राधिका को जाने में थोड़ा सा समय रह गया है, 5 मिनट। और राधिका की वैन आती है एक्चुअल में गली के बिल्कुल बाहर ही। तो बस प्रसादम मैं ओपन कर रही हूँ क्योंकि उससे एक दिन पहले जो थी एकादशी थी, तो आज के दिन समझ लीजिए वामना द्वादशी है। तो सभी जो हैं हमारे घर पे सभी ने जो फर्स्ट ओपनिंग करा है वो वृंदावन धाम के प्रसादम से किया है। तो मैं ये सब राधिका और प्रभु जी को देती जा रही हूँ और मैं भी यहाँ पर जो है पा रही हूँ इस प्रसादम को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राधिका जो है वो जो है प्रसादम ले रही है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट व्लॉग में दिखाया था कि मैंने भिंडी की जो कुरकुरी सब्जी और साथ में चपाती बनाई थी, और राधिका को मैंने एक चपाती दे दी है और साथ में रख दी है भिंडी की सब्जी, और जो कि बहुत ही जल्दी ठाकुर जी के लिए रेडी हो जाती है। और बिल्कुल सिंपल सब्जी है और बच्चों को भिंडी जो होती है वो लंच में बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए अभी मैं इस लंच को पैक कर देती हूँ। और सभी मदर्स को पता है कि साथ साथ में जो है सेवाएं चलती रहती है और साथ साथ में बच्चों को थोड़ा थोड़ा बोलना पड़ता है कि थोड़ा जल्दी प्रसाद पाओ, वैन आने वाली है। और राधिका के स्कूल में जो है वो सभी के स्कूल्स में होता है जो फ्रूट ब्रेक होता है, तो फ्रूट्स में राधिका जो है वो एप्पल पा लेती है, पपाया। वैसे तो मैक्सिमम फ्रूट्स वो ले ही लेती है, लेकिन आजकल जो सीजनल फ्रूट है मैं आजकल उसको वही दे रही हूँ। और यहाँ पे राधिका जो है वो भाग भाग के जा रही है।
अभी जा रहे हैं राधिका को छोड़ने के लिए वैन तक। बस गली के बाहर ही वैन आती है, वहीं तक ही जाना होता है।
और आज हम बिल्कुल ऑन टाइम थे, नहीं तो हम 10 मिनट पहले आ जाते हैं।
राधिका हैंकी ले लो बेटा।
तो राधिका जो है सामने पार्क है उसमें थोड़ा सा झूला झूल लेती है और राधिका थोड़ा सा उदास हो गई क्योंकि वैन आने में सिर्फ आधा मिनट है और राधिका को झूलने को मिला नहीं है।
तो मैं राधिका को अभी छोड़ के आ चुकी हूँ वापस और टाइम हो रहा है 6:46। तो now I will take one glass of plain water. एक ग्लास पानी पीऊँगी क्योंकि बहुत देर से एकदम भाग दौड़ सी हो जाती है। थोड़ा सा पानी पीऊँगी फिर क्लास स्टार्ट करूँगी।
गर्मी वैसे पहले से कम है, लेकिन अभी भी ह्यूमिडिटी है, बट बेटर है, पिछले महीने से तो अच्छा है। तो चलिए अभी मैं क्लास स्टार्ट करती हूँ, फिर आपको मिलती हूँ उसके बाद में। और आज का दिन आपके साथ पूरा का पूरा दिन शेयर करने का कोशिश है। और आज मैं मॉर्निंग रूटीन शेयर कर रही हूँ, नया वाला मॉर्निंग रूटीन। चलिए अभी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो सबके सब डिवोटी वेट कर रहे हैं। हरे कृष्णा। तो अभी भगवत गीता पे प्रवचन शुरू करूँगी मैं। हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम। जगत गुरु Srila Prabhupada की जय।
भगवान की कृपा से अभी जो है हम क्लास स्टार्ट करने वाले हैं भगवत गीता की। बस थोड़ी देर में ही मैं भगवत गीता का जो प्रवचन है इसमें स्टार्ट कर दूंगी। और ये जो क्लास है लगभग 7:45 तक रहती है। और क्लास एंड करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं कपड़े फोल्ड लगा रही हूँ। कल मैंने काफ़ी सारे कपड़े जो थे वो धो दिए थे, तो मैंने सोचा मैं इसे फोल्ड लगा देती हूँ। और क्योंकि टाइम लगता नहीं है ज़्यादा इन सब सेवाओं में, एक्चुअल में अगर देखें तो 15 से 20 मिनट ही लगते हैं। अगर ज़्यादा कपड़े भी तब भी 20 मिनट ही लगते हैं। बट यही है कि हम थोड़ा सा आलस कर जाते हैं तो वो पाइल अप हो जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा कपड़े वो जो इकट्ठे हो जाते हैं। तो मैंने पहले सोचा मैं इन सबको ही यहाँ से हटा दूँ ताकि जो है रूम एकदम खाली खाली हो जाए, और इनको मैं साथ ही के साथ में अलमारी में भी जमा दूँगी। तो चलिए अभी हम आपको आगे का दिखाते हैं कि आगे मैं क्या करती हूँ। और आप सब बताइएगा आपको ये जो रूटीन व्लॉग्स कैसे लगते हैं। और पिछली जो वीडियो थी इसमें मुझे बहुत सुंदर सुंदर कमेंट्स आए हैं डिवोटीज़ के, और मैंने कोशिश की है कि मैं सभी को जो है रिप्लाई दूँ। तो चलिए अभी इस व्लॉग को हम आगे बढ़ाते हैं। और अभी मैं फिर से आ गई हूँ ठाकुर जी की किचन में, और मैं साइड बाय साइड लेक्चर सुन रही हूँ। आप देखते होंगे मेरे हेडफोन मेरे कान में लगा है, तो मैं Srila Prabhupada जी का लेक्चर सुन रही हूँ और साथ में मैं जो हूँ सेवाएं भी कर रही हूँ। और ठाकुर जी की किचन में मैं अभी अच्छी तरह से जो है गैस वगैरह साफ़ कर दूँगी। जैसे कि आपने मॉर्निंग में देखा मैंने भिंडी की सब्ज़ी चपाती बनाई थी, तो चपाती बनाते हैं तो फिर थोड़ा सा तो आटा वगैरह फैल ही जाता है ना, तो फटाफट से मैं अभी पहले इसको अच्छी तरह से क्लीन करूँगी, टाइल्स भी क्लीन कर लूँगी अच्छी तरह से। और अभी मुझे भगवान के लिए ना बत्तियाँ भी बनानी है, घी की जो बत्तियाँ होती हैं वो भी बनानी है, क्योंकि एक दो ही रह गई हैं। और बस, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मैंने सारी की सारा जो आटा था ना मॉर्निंग में मैंने उसकी चपातियाँ बना दी थी, तो मैंने ये अच्छी तरह से हॉट केस में रख दी हैं। और भिंडियाँ जो थी मैंने बहुत ही लेसर लेस बनाई थी, आपने देखा था। तो अभी मैं एक सब्जी और बना लूँगी ठाकुर जी के लिए। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं अभी तैयारी कर रही हूँ जो घी की जो बत्तियाँ बनाते हैं उसकी। तो बस मैंने यहाँ पे जो है गाय का घी ले लिया है और इसको हल्का सा ना मैंने गर्म कर लिया है।
और जैसे जैसे ये गर्म होगा ना वैसे वैसे ये जो बत्तियों में अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएगा। और बस अभी मैंने इसमें और बत्तियां ऐड करी थी, जैसे कि आप देख सकते हो ना साइड में घी बहुत ज़्यादा है, तो घी मैंने काफ़ी सारा डाल दिया था, तो उसी के हिसाब से फिर मैंने और बत्तियां इसमें ऐड कर दी थी। और फिर मैंने इसे बिना ढके रख दिया था ताकि जब ये ठंडी हो जाए तो इसको मैं, जो मैंने मंदिर में एक बॉक्स लगा रखा है जिसमें कि मैं भगवान की आरती का सारा सामान रखती हूँ, उसमें मैं इसको रख दूँ। तो बस यहाँ पे मैं इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी ताकि ये जो है एकदम ठंडा हो जाए, और जैसे ही ठंडा होगा तो मैं इसको इस तरह से इसमें रख दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने उसी वाले बॉक्स में इसको रख दिया है जिसमें कि मैं भगवान की आरती का सामान रखती हूँ। तो बस अभी मैं फिर से आ गई हूँ ठाकुर जी के किचन में। तो आप सबको पता ही है मॉर्निंग में तो बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं, क्योंकि सारा कुकिंग का जो भी होता है सब मॉर्निंग में ही हो जाता है। तो बस अभी मैंने मॉर्निंग में जो है ना सिर्फ भिंडी बनाई थी आज, वैसे तो मैं लंच तक बना लेती हूँ। तो चपातियाँ मैंने बना के रख दी हैं और आलू और परवल मैंने काट के रखे हुए हैं। तो सबसे पहले मैं ये किचन अच्छी तरह से क्लीन कर लूँगी। सिंक जब क्लीन होती है तो मुझे सेवा करने में बहुत अच्छा लगता है और भी दिल करता है कि मैं कुछ भगवान के लिए और कुछ स्पेशल बनाऊं। तो जैसे ही बर्तन जब बहुत सारे हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, तो माइंड पे भी एकदम हैवीनेस सा लगने लग जाता है, पता नहीं मुझे ही ऐसा लगता है। तो इस तरह से जब ये क्लीन हो जाता है ना, पूरा स्लैब एकदम क्लीन होता है, तब मुझे सेवा करने में बहुत अच्छा लगता है। तो काफ़ी सारे बर्तन हैं, मैं फटाफट से इनको धो लूँगी। इसमें भी मुश्किल से मुझे 15 मिनट ही लगते हैं। तो मैंने अभी पीछे बताया था ना कि बहुत ही छोटी छोटी सेवाएं होती है जिसको कि हम बड़ा बना के बैठ जाते हैं। और ये जब जो सेवाएं होती हैं ये भी सब भगवान की सेवाएं ही होती हैं, क्योंकि अब अगर हम देखें तो ये जो घर है वो भी तो भगवान का ही है ना। तो कोई भी सेवा छोटी बड़ी नहीं होती है, चाहे वो कुकिंग हो, चाहे वो भगवान के लिए कोई डिटी वर्शिप हो, चाहे आप तुलसी महारानी का सेवा करते हैं, चाहे घर का क्लीनिंग करते हैं, आप वर्किंग है या फिर आप होम मेकर हैं, व्हाटएवर, या स्टूडेंट हैं, तो कैसे भी करके आप कोई भी सेवा करते हैं वो कृष्ण भावना भावित आप उसको बना सकते हैं। तो घर का सेवा भी कोई छोटा सेवा नहीं होता है, काफ़ी समय लगता है। और मुझे ऐसा लगता है कि घर संभालना जो है काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, और अगर घर सही से नहीं संभलेगा तो बाकी जो हमारे घर पे जो भक्त होते हैं वो अच्छी तरह से अपनी भक्ति को नहीं कर पाएंगे। तो मैं पहले वर्किंग रह चुकी हूँ, तो मैंने दोनों चीज़ें ही देखी हैं, दोनों जो डिफरेंसेस देखे हैं, दोनों में ही हम मैनेज कर सकते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि घर संभालना भी कोई छोटा सेवा नहीं होता है।
तो चलिए अभी हम इस व्लॉग को और आगे बढ़ाते। तो आप देख सकते हो मैंने कपड़ा लगा दिया है क्योंकि थोड़ा सा पानी है ना जो वो नीचे की तरफ गिर जाता है इसमें। तो बस आज मैं आपको एक दो बातें और बता देती हूँ किचन से रिलेटेड। काफ़ी सारे मेरे को क्वेश्चन आते हैं कि किचन कैसे क्लीन करते हैं। तो किचन मैं कभी भी एक साथ क्लीन नहीं करती हूँ। तो अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा जो मैंने डायरी में सारा प्लान बनाया था, तो उसमें मैं क्या करती हूँ, डेली के 5 बॉक्स, कोई भी 5 बॉक्स जो है साफ़ कर लेती हूँ और कोई भी एक बर्तन जो उसको डीप क्लीन कर लेती हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे एक ऑरेंज ढक्कन वाला डब्बा पड़ा है जो कि जो है शक्कर का है, और 2 टोकरियाँ पड़ी हैं और इसके अंदर भी सामान था, मतलब लगभग 5 से 7 तक ही जो छोटे छोटे चीज़ें होंगी। तो बस मैं इतना ही करती हूँ और बाकी जैसे टाइल्स हैं और जो भी सामने सामने चीज़ें नज़र आती हैं वो मैं साथ के साथ ही साफ़ कर लेती हूँ। और मॉर्निंग में काफ़ी सारी सेवाएं हो, तो यहाँ पर मैं आप देख सकते हैं कि ठाकुर जी की सारी की सारी जो बॉटल्स है उसको फिल करके रख रही हूँ। तो इस तरह की मैंने ये जो कलरफुल वाली बॉटल्स ली थी ये 6 थी और 2 जो हैं वो राधिका से गिर गई और नीचे से ब्रेक हो गई, और एक शायद पता नहीं शायद मैंने किसी डिवोटी को दे दी थी, और ये 3 ही रह गई हैं। तो यही 3 जो बॉटल्स है वो मैं फ्रिज में यूज़ करती हूँ ठाकुर जी के लिए, ठंडे पानी के लिए। बस थोड़े दिन की ही बात है, थोड़े दिन के बाद ये ठंडे पानी की बॉटल्स भी जो हैं छुप जाएंगी क्योंकि अब मौसम चेंज होने वाला है थोड़े दिन के बाद ही। तो बस अभी मैं अच्छी तरह से वॉश करके इसमें पानी भर लूँगी। और इसके बाद जो है मेरे किचन की जितनी भी क्लीनिंग है वो सब कुछ हो चुकी है। इसमें मुझे टोटल 40 to 45 minute लग जाता है सब कुछ करने में। तो अभी हम जो है, मैंने बताया था ना कि मैंने सिर्फ भिंडी बनाई थी, वो मैंने राधिका को ब्रेकफास्ट में दे दी थी और लंच के लिए भी पैक कर दी थी। तो चलिए अभी हम जो है एक सब्जी और बना लेंगे ठाकुर जी के लिए, ताकि वो जो सब्जी है वो हमारे जो ठाकुर जी ब्रेकफास्ट में ले सकें और हम भी जो है उसको प्रसादम रूप में पा सकें। और यहाँ पर जो है बाकी जो बची हुई भिंडियाँ हैं उनको मैं अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी और सुखा भी दूँगी ताकि मैं इसको नेक्स्ट डे बना सकूँ। तो चलिए अभी जो है हम घर की क्लीनिंग कर लेंगे और फटाफट से क्लीनिंग कर लेंगे। वैसे तो क्लीनिंग हो ही रखी होती है पर झाड़ू ही लगाना होता है, तो बस थोड़ा थोड़ा फिर भी हल्का फुल्का कूड़ा तो आ ही जाता है क्योंकि राधिका भी है घर में और मॉर्निंग आरती भी सुबह सुबह होती है, तो थोड़ा बहुत कुछ जो है छोटे मोटे फ्लावर्स थोड़े थोड़े तिनके गिर ही जाते हैं। तो बस यहाँ पे मैं पोछा नहीं लगाऊंगी, बस झाड़ू लगाऊंगी। झाड़ू लगाने से ही जो है एकदम क्लीनिंग हो जाएगी। और बाकी सामान आप देख सकते हो थोड़ा सा बिखरा हुआ है, तो वो सब चीज़ें जो हैं मैं एकदम अच्छे से सेट कर दूँगी। तो बस इसमें भी हार्डली मुझे 15 से 20 मिनट ही लगते हैं। तो चलिए अभी मैं यहाँ पर अच्छी तरह से जो है क्लीनिंग कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाती हूँ।
Rama, Rama Rama,
और छोटा छोटा सामान जो है वो छूट जाता है, मैं वापस से रख देती हूँ। और बस वापस से मैं जो है अपने ड्रेसिंग टेबल भी सेट कर देती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह मैं बहुत जल्दी जल्दी मैं तैयार होती हूँ तो सामान मैं इधर उधर छोड़ ही देती हूँ। तो बस अभी मैंने सब कुछ सेट कर दिया है। और यहाँ पर अभी मैं क्या करूँगी, सारे के सारे जो अप्लाइंसेज हैं उनको मैं अच्छी तरह से साफ़ कर लूँगी, डस्टिंग भी कर लूँगी साथ ही के साथ ही। और राधिका भी अपनी छोटी छोटी सेवाएं कर लेती है, जैसे बैग को लगाना और टिफ़िन एंड ऑल रखना, काफ़ी अच्छे से कर लेती है। लेकिन मॉर्निंग में आजकल स्कूल इतना अर्ली हो गया है ना उसका, तो 6:45 है, आप देख सकते हैं कि वैन ही लेने आ गई थी उसको। तो मॉर्निंग में वो नहीं कर पाती है, तो काफ़ी सारा सामान उसका इधर उधर रहता है, तो वो मुझे ही उसका जो है क्लीन करना होता है। और यहाँ पर आप कर लीजिए ठाकुर जी के दर्शन। और आगे आपको मैं दिखा रही हूँ कि अब मैं बनाने जा रही हूँ सब्जी, जैसे कि मैंने आपको बताया था ना। तो वैसे तो मैं कभी इस तरह से दोबारा से सब्जी नहीं बनाती हूँ, क्योंकि मैंने बताया था कि मैं अर्ली मॉर्निंग ही दो सब्जी बना लेती हूँ लंच तक की। पर लेकिन आज जो है मैंने जो है एक ही सब्जी बनाई थी, वो भी मैंने दे दी थी। तो बस अभी मैं जो है कढ़ाई को चढ़ा दिया है मैंने फिर से, और उसमें डाल दिया सरसों का तेल। और सरसों का तेल जब गर्म हो जाए इसमें हम छोड़ देंगे 2 तेज़ पत्ते। और उसके बाद बिल्कुल वही बेसिक मसाले हैं जो ये है जीरा। और जीरे के बाद हम ऐड कर देंगे इसमें थोड़ी सी हींग, और ये हींग काफ़ी तेज़ है इसलिए मैं बहुत थोड़ी ही डालती हूँ। और बस इसके बाद जो है हम इसमें डाल देंगे जो टमाटो प्यूरी, जो कि हमने अभी ब्लेंड की थी अच्छी तरह से। इसमें 3 टमाटर और 1 हरी मिर्च, अदरक मैंने ऐड नहीं की है बिल्कुल भी। तो बस इसको अच्छी तरह से एक बारी चलाएंगे, और चलाने से पहले हम इसमें बेसिक मसाले डाल देंगे, जो कि है हल्दी और भगवान के स्वाद अनुसार नमक। और नमक के बारे में भी काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं, तो ये जो नमक है वो सेंधा नमक रहता है। हम जो है वो वाइट वाला जो नमक होता है ना वो यूज़ नहीं करते हैं, हम हमेशा से ही जो है सेंधा नमक यूज़ करते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे जो हमारे जो सीनियर डिवोटीज़ उन्होंने बताया था कि ये जो नमक है वो हेल्थ के लिए अच्छा रहता है, इससे बीपी एंड ऑल नहीं होता है। तो बस ठाकुर जी के लिए अभी बहुत सिंपल सब्जी बन जाएगी। और इसमें मैंने अभी आपने देखा मैंने ऐड किया है काली मिर्च पाउडर। तो मैं बहुत ही कम इस प्रकार से मसाले यूज़ करती हूँ। अगर कोई इस तरह से कोई सांभर मसाला इस टाइप से, तो वो हम खुद ही घर पे बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परमल और आलू की सब्ज़ी है ये। और ऐसा मेरे साथ हमेशा होता है कि जब मैं सब्ज़ी काट लेती हूँ एक ना एक परवल या एक आलू मुझसे छूट ही जाता है और मैं साथ ही के साथ फिर इसको हाथों हाथ काट के फिर इसमें ऐड कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो चलिए अभी ये सिंपल सी जो ठाकुर जी के लिए जो हमने सब्ज़ी तैयार करनी है उसको हमने छौंक लगा दिया है। और इसको बनने में लगभग 20 मिनट्स तो लग ही जाते हैं, 20 to 25 minute लगते ही हैं। और अगर आप इसको कम आंच पे पकाएंगे तो ये ठाकुर जी के लिए और भी अच्छी बनेगी। और अगर धनिया पत्ती हो तो फिर तो बात ही क्या है।
और बस आधे घंटे बाद ये एकदम रेडी हो जाएगी। तो बस इसको बंद कर देते हैं अभी।
और यहाँ पर अभी जो है मैं ठाकुर जी को भोग लगा चुकी थी, आलू परमल की सब्ज़ी और चपातियाँ। तो यहाँ पर मैं अपने जो है ब्रेकफास्ट प्रसादम की जो है थाली लगा रही हूँ। तो चलिए अभी हम साथ बैठ के प्रसादम ग्रहण कर लेते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वही प्रसाद है जो मॉर्निंग में हमने आपको ओपन करके दिखाया था। तो मैंने सोचा अब मेरा ही थोड़ा सा बच रहा है प्रसादम, तो मैंने थोड़ा सा और ले लिया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस प्रसादम है। तो चलिए अभी हम प्रसादम ले लेते हैं और उसके बाद फिर से मिलते हैं आपको।
तो चलिए आप सभी सब्सक्राइबर भी पा लीजिए प्रसादम, और इसके बाद मैं भी पा लेती हूँ। और ये सब्ज़ी बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी बनी थी।
और सारे घर की सेवाएं करने के बाद मैं फिर से स्नान कर लेती हूँ और बस बहुत ही अच्छा लगता है दोबारा स्नान करके फिर से एनर्जी आ जाती है। तो बस प्रसादम मैंने ले लिया है। तो यहाँ पर मैं सारी के सारे जो मेरे टेबल पे सब चीज़ें बिखरी हुई हैं, मीन्स पेन पेंसिल सब मिक्स हो जाते हैं, क्योंकि राधिका भी यहाँ पर स्टडी करती है कभी कभी, तो सब चीज़ मिक्स हो रखी हैं। और ये पेंसिल बॉक्स राधिका का नहीं है, ये मेरा पेंसिल बॉक्स है, <laughs> क्योंकि मेरे को जो है छोटी वाली जो पेंसिल बॉक्स बहुत अच्छे लगते हैं ताकि इसमें मैं अपनी सब चीज़ों को अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर सकूं। तो बस अभी मैंने सारी की सारी चीज़ें जो अच्छी तरह से अपने ड्रॉर में सेट कर ली हैं और इसके बाद अभी मैं स्टार्ट करूँगी अपनी स्टडी। तो अभी मैं आपको समय बता देती हूँ कि क्या हो रहा है। और यहाँ पर समय लगभग हो रहा होगा 11, 11:15 का समय ही हो रहा होगा लगभग सा। और इस समय पे मैं, आप देख सकते हैं, आ जाती हूँ स्टडी टेबल पर। और प्रसादम पाकर जो है मैं थोड़ी देर घर में जो है प्रभु जी होते हैं और राधिका स्कूल चली जाती है, फिर प्रभु जी भी थोड़ी देर के बाद चले ही जाते हैं। बस थोड़ा सा बातचीत कर लेती हूँ, थोड़ा डिस्कस कर लेती हूँ सेवा से रिगार्डिंग, बस ये। उसके बाद फिर मैं आ जाती हूँ पढ़ने के लिए Srila Prabhupada जी की बुक्स को। तो Srila Prabhupada जी की बुक्स में जो है मैं भगवत गीता डेली ही पढ़ती हूँ और आजकल हमारे भागवतम भी स्टार्ट हो गया तो हम भागवतम भी पढ़ते हैं भगवान की कृपा से। तो एक श्लोका तो हम डेली इसका पढ़ते ही हैं। और आपको बताया था ना मॉर्निंग में कि हम भक्ति रसामृत सिंधु भी पढ़ते हैं। तो वैसे तो मैंने ये पढ़ ली है, लेकिन जब हम थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं और उसको एक्सप्लेन करते हैं तो हम और भी जो है काफ़ी सारी चीज़ें जान पाते हैं।
तो बस पहले मैं भगवत गीता पढ़ूंगी और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि अभी हम और कौन कौन सी पुस्तकें Srila Prabhupada ji की पढ़ेंगे। और जब भी हम कुछ भी पढ़ें तो हमें हमेशा जो है अपने पास एक डायरी पेन अवश्य रखना चाहिए। और अगर आप मंदिर भी जाते हैं या अन्य क्लासेस भी लेने जाते हैं मंदिर में या किसी सेंटर में, तो आपके बैग में हमेशा एक डायरी पेन ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि जब हम प्रवचन सुनते हैं या फिर हम पढ़ते हैं भगवत गीता या फिर Srila Prabhupada ji कोई भी पुस्तक, तो हम उसमें इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट्स लिख सकते हैं उसको बुलेट पॉइंट्स भी कहते हैं। तो चलिए अभी मैं भगवत गीता पढ़ लेती हूँ और उसके बाद मैं अभी कौन सी पुस्तक पढ़ूंगी आपके साथ बिल्कुल आज मैं डिस्कस करूँगी। और इसके बाद जो कि मैंने आपको सुबह दिखाई थी पुस्तक है भक्ति रसामृत सिंधु। तो बस अभी हम इसको भी थोड़ा सा जो है पढ़ेंगे बैठ करके, क्योंकि इस पर भी 10 मिनट के लिए मॉर्निंग में क्लास होती है। तो बस अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए इसे शुरू करें, लगभग एक हफ्ता ही हुआ है। और उससे पहले हमने 2 पुस्तकें समाप्त कर ली हैं। उनमें से एक है जपा पुस्तक, जो कि काफ़ी सारे कमेंट्स में पूछते भी हैं, जो कि मैं सुबह सुबह भी पढ़ती थी और मैं अभी भी पढ़ती हूँ, मुझे वो पुस्तक अभी भी बहुत अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पर मैं भक्ति रसामृत सिंधु जो है थोड़ी देर के लिए पढ़ लूँगी ताकि मॉर्निंग की मैं तैयारी कर सकूँ।
और इसको पढ़ने के बाद जो है
अभी हम जो छोटे बच्चों की क्लासेस होती हैं और इसके लिए मैं ये वाली जो है बुक से पढ़ती हूँ और ये बुक भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। और इसके अंदर में जो आप देख सकते हैं, बस थोड़ा थोड़ा दिखा रही हूँ मैं अभी आपको। तो इस तरह से चैप्टर्स दिए हुए हैं और छोटे बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा इसमें एक्टिविटीज़ भी हैं। तो इस तरह से जो है ये बच्चों को जो है हम प्ले वे मेथड से भक्ति के बारे में बता सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि जो बच्चे स्कूल में जा रहे हैं तो वो स्कूल का स्टडी तो वो करते ही हैं, है ना, और लेकिन साथ में हमें उनको ये सब नॉलेज भी ज़रूर देना चाहिए। तो ये इस तरह की हम क्लासेस सैटरडे को लेते हैं हफ्ते में एक बारी, और बच्चे उसमें ज्वाइन करते हैं। तो और आगे जो है अभी देख सकते हैं मैं इस पुस्तक को भी पढ़ रही हूँ। और यहाँ पर समय हो चुका है 12:45 का और अभी जो है मैं बुक रीडिंग कर चुकी हूँ। तो मैं अभी थोड़ा सा पानी वानी पी करके बाहर की तरफ आई हूँ, मतलब गैलरी में आई हूँ। और थोड़ी देर के लिए मैं यहाँ पर बस थोड़ी देर ऐसी खड़ी रहूँगी। और जहाँ पर मैं रहती हूँ वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पीसफुल है, शांति है, तो मुझे ये बहुत अच्छा लगता है, कोई भी शोर वगैरह नहीं होता है। तो बस थोड़ी देर मैं यहाँ पे खड़ी रहूँगी। और आप देख सकते हैं कि गैलरी में हमारे फ्लावर्स लगे हैं, पारिजात जो वृक्ष अभी उस पर फूल आना स्टार्ट नहीं हुए हैं। मैं फिर से ये जो येलो वाले फ्लावर उनका नाम भूल जाती हूँ, काफ़ी सारे सब्सक्राइबर ने मुझे बताया भी था।
और काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट नेम्स बताए थे, तो आप प्लीज़ फिर से बताना मुझे और मैं इस बार याद कर लूँगी। और ये मैं जो फ्लावर है ये ठाकुर जी के लिए अंदर लेके जाऊँगी और उनको अर्पित भी कर दूँगी। तो चलिए अभी जो मॉर्निंग रूटीन था वो यहीं तक समाप्त होता है। और आपको ये न्यू मॉर्निंग रूटीन कैसा लगा आप सब बताइएगा। I hope आपको कुछ तो इससे हेल्प हुआ होगा, और अगर आपको कुछ भी हेल्प हुआ तो इससे बड़ी सौभाग्य की बात मेरे लिए क्या हो सकती है। तो चलिए बहुत ही जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए और भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों से लगे रहिए। और हमारे जो और प्रोडक्ट्स लॉन्च हो रहे हैं, जैसे कि आपको मैं यहाँ दिखा रही हूँ, तो प्रभु जी ने मुझे ये जो है न्यू पैकेजिंग दी थी। वैसे तो मैं ये बहुत समय से यूज़ कर रही हूँ फेस वॉश। और ये जो कंपनी है मेरी खुद की है और इसमें जो प्रोडक्ट्स हम बनाते हैं वो बिल्कुल नेचुरल हैं, तो आप देख सकते हैं। और किसी और ब्लॉग में इन सब का डिटेल्स मैं कभी-कभी शेयर कर दूँगी। तो चलिए अभी इस व्लॉग को हम यहीं पर एंड करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel for more and more blissful videos. और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए बहुत ही जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। हरे कृष्णा, जगत गुरु Srila Prabhupada की जय। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो give me a thumbs up, ताकि मुझे और मोटिवेशन मिले और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो फाइनली हरे कृष्णा, जगत गुरु Srila Prabhupada की जय, गौर भक्तवृंद की जय।